साप और चिटी की कहानी एक समय की बात है एक जंगल में एक साप रहता था साप जंगल के चोटे मोटे जानवरों जैसे चुआ मेड़क छिपकली की लेहरी पंच्यों के अंडे को खाकर बहुत बड़ा और मोटा हो गया था साप के विसाल आकार के कारण जंगल के बड़े जनवरों ने साप की सिकायत हाथी और सेर से भी की थी, किन्तु सेर और हाथी भी उस विसाल साप का कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि जब भी वा साप के सामने जाते तो, साप अपना विसाल फन लेकर उनके सामने खड़ा हो जाता था, साप कई उने काट ना ले, इसी डर से ज उसके नस्तिक नहीं जाता था। दिरे दिरे साप को या घमंड हो गया कि जंगल का कोई बीजिव उसका सामना नहीं कर सकता। साप ने सोचा कि जब जंगल का राजा सेर ही मुझसे डरता है तो क्यों ना मैं भी एक राजा की तरह किसी विसाल जंगल में रहूं। या सोचकर साप एक विसाल बर्गत के पेड के बिल में रहने लगा। साप के आने से डर के कारण बर्गत में रहने वाले सभी जिव जंतु और पंचे उस पेड को छोड़कर चले गए। बर्गत के पेड के पास ही चीटियों की बिल भी थी। साप जब भी कही जाता तो उस रास्ते में चीटिया मिल जाती थी। चीटिया हमेशा अपने काम में ब्यस्त रहती थी। और साप को नमस्कात नहीं करती थी। चीटियों का यह ब्योहार साप को पसंद नहीं आया। एक दिन वह चीटियों की रानी से बोला। तुम अपनी सेना को समझा दो कि मैं जब भी यहां से गुजरता हूं तो मुझे सर जुका कर नमस्कार करें। नहीं तो मैं सभी को मार दूंगा। साप की बात चीटियों की रानी को बिलकुल भी पसंद नहीं आई। और उसने साप की बात मानने से इनकार कर दिया। साप ने गुस्से में आकर अपनी पूँच से चीटियों की बिल पर प्रहार कर दिया। जिससे उनके घर को काफी नुकसान पहुचा साप की इस बेवार से सभी चीटियां बहुत अधिक क्रोधित हो गई और उन्होंने एक साथ मिलकर साप पर हमला कर दिया चीटियों के काटने से साप की बहुत बूरी हालत हो गई दिरे दिरे चीटियों की संक्या बढ़ती जा रही थी और साप अपने आपको आसाहाई मैसूस करने लगा आखिरकार चीटियों के हमलों से साप की मौत हो गई और जंगल के जानुरों को उस खतरनाक साप से मुक्ती मिल गई कभी भी किसी भी जीव को छोटा समझ कर उस पर अत्याचार नहीं करना चाहिए एक्ता में बहुत सक्ती होती है